अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another video. I hope you are all doing well. आज ये आई makeup look मैंने spoon से क्रिएट की है। बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव hack आप सबके साथ आगे मैं वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। आप भी spoon से इस तरह की different eye makeup looks create कर सकती हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। जल्दी से हम अपनी ये आई makeup लुक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपनी आईब्रोज़ को फिल करेंगे। आईब्रोज़ को भी हम spoon से फिल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं अपना आई makeup खुद अपनी आंख पे कर रही थी तो थोड़ा सा मेरे लिए ये डिफ़िकल्ट था, लेकिन इंशाल्लाह सून किसी वीडियो में ये मैं शेयर करूँगी कि spoon के साथ आप इजीली अपनी आईब्रोज़ को किस तरह से फिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक एंगल ब्रश पर डार्क ब्राउन और ब्लैक शेड दोनों को मिक्स करके अपनी आईब्रोज़ को फिल कर लिया है। इसके बाद मैंने एक फ्लैट ब्रश पर कंसीलर लिया है। इसके साथ अपनी आईब्रोज़ को पहले मैं शेप दूँगी। इसी के साथ अंडर आई और आईलिड पर पहले अच्छे से कंसीलर को स्प्रेड कर लूँगी। इसके बाद मैंने एक मिनी साइज़ का वेट ब्यूटी ब्लेंडर लिया है और कंसीलर को अच्छे से इसके साथ मैं ब्लेंड करूँगी। और अब मैं ग्लैमरस फेस का कम्पैक्ट पाउडर लूँगी, उसके साथ अपनी अंडर आई और आईलिड को अच्छे से सेट करूँगी ताकि कंसीलर क्रीज ना करे। आपके पास कोई भी कम्पैक्ट पाउडर है आप वो यूज़ कर सकती हैं। अब मैं अपनी ब्रो बोन और इनर कॉर्नर को हाईलाइट करूँगी। पहले spoon को मैं अपनी ब्रो बोन पर इस तरह से रखूँगी और हाईलाइटर अप्लाई कर दूँगी। फिर इनर कॉर्नर को हाईलाइट करने के लिए spoon के फ्रंट साइड को इस तरह से अपनी आंख पर रखूँगी और इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर दूँगी। इस hack से बिगनर्स को गाइडलाइन मिल जाती है कि ब्रो बोन और इनर कॉर्नर को किस पॉइंट तक हाईलाइट करना है। इससे हाईलाइटर भी बिल्कुल ज़्यादा अप्लाई नहीं होता। अब spoon से ही मैंने ये क्रीज लाइन बनानी है। फ्लैट ब्रश पर ये मैं मरून सा शेड लूँगी और इसे डी शेप में spoon के साथ अप्लाई करूँगी। अब ये जो लाइन सी बन गई है इसे ब्लेंड करना भी ज़रूरी है, इसलिए अब मैं फ्लैट और थोड़ा सा फ्लफ़ी ब्रश लूँगी और इस लाइन को अच्छे से मैं ब्लेंड करूँगी। अब मैं एक छोटे से फ्लैट ब्रश पर कंसीलर लेके डी शेप में ही अपनी क्रीज को कट करूँगी। इसके बाद मैंने किसी भी कम्पैक्ट पाउडर के साथ इसे सेट नहीं करना है। एक गोल्डन मेटालिक सा शेड लूँगी और डायरेक्ट इसे अपनी पूरी आईलिड पे इस तरह से अप्लाई कर दूँगी। अगर हम क्रीज को कट करने के बाद किसी भी कम्पैक्ट पाउडर के साथ सेट करते हैं तो शेड की इतनी अच्छी पिगमेंट नहीं आती। इस तरह से अब मैंने पूरी आईलिड में ये गोल्डन शेड अप्लाई कर देना है। जो क्रीज में ये गोल्डन शेड लग जाएगा उसे मैं फ्लफी ब्रश के साथ दोबारा से नीट कर दूंगी। जो गोल्डन शेड के एजेस बन गए हैं उसे मैं अच्छे से ब्लेंड करूंगी। अब मैं spoon की जो बैक साइड है उसे लोअर लैश लाइन के साथ इस तरह से रखूँगी और फ्लैट ब्रश पर मैं डार्क मेरून सा शेड लेके इसे लोअर लैश लाइन के साथ अप्लाई करूँगी। जो इसके एजेस बन जाएंगे उसे मैं फ्लफी ब्रश के साथ ब्लेंड कर दूँगी। इस ट्रिक से आपका शेड ज़्यादा फैलेगा नहीं, आप जहाँ पर शेड को अप्लाई करना चाहेंगी वहीं पर अप्लाई होगा। इसके बाद मैंने एक विंग आईलाइनर अप्लाई किया है और ये ग्रीन काजल या पेंसिल आप किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास इस शेड में मौजूद नहीं है तो सबसे पहले आपने वाइट काजल अप्लाई करना है और फिर ग्रीन शेड लेके वाइट काजल के ऊपर आपने टैप टैप करके इस तरह से अप्लाई करना है। इस तरह से हमारा ग्रीन काजल अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद मैंने आई लैश कलर से अपनी आई लैशेज़ को कर्ल किया है। अपर और लोअर लैश लाइन पर मस्कारा अप्लाई करना है और इस आई लुक के साथ ये मैं 3D heavy eye lashes apply करूँगी।
अब ये जो हमारा लास्ट स्टेप है, इसमें हमने एक फ्लैट ब्रश पर येलो प्रेस्ड ग्लिटर लेके इस तरह से अपनी पूरी आईलिड में अप्लाई कर देने हैं। हमारी आज की ये आई makeup लुक हो गई है कंप्लीट। उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये आई makeup लुक अच्छी लगी होगी और ज़रूर कुछ ना कुछ आज की वीडियो में आप सबने सीखा होगा। और मुझे अप्रिशिएट करने के लिए वीडियो को लाइक कर दें और अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें अगर वो makeup सीखने में इंटरेस्टेड हैं, ताकि इस वीडियो से वो कुछ ना कुछ ज़रूर सीख सकें। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि मैं न्यू जो भी वीडियो आप सबके साथ शेयर करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। मिलती हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।